अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? आई होप सब लोग अच्छे से होंगे। एक बार फिर से welcome jkinformationupdate में मैं हूं आपका होस्ट इरफान। चलो मैं आज की जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड करता हूं, जो है लेटेस्ट जॉब अपडेट, जो जॉब्स आई है J&K youth के लिए। अगर आप 10th pass हो, आपने 12th भी किया है, या अगर आप नर्सिंग करके हो, आपने नर्सिंग में कोई डिप्लोमा किया है, या सपोर्ट्स कोई सर्टिफिकेट है, सपोर्ट्स से वाबस्ता हो, सपोर्ट्स फील्ड से वाबस्ता हो, B.PEd किया है या M.Ped किया है, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग। बिकॉज इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि कौन कौन से ऐसे पोस्ट्स हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो और कितने सारे पोस्ट्स हैं, कब इसका लास्ट डेट है, स्टार्टिंग डेट कब से हो है इसके लिए, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाली है, वो सब मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। बस आप हमारे साथ एंड तक बने रहिए और इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए। उससे पहले अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल रखें ताकि आप हर एक अपडेट जो है रिसीव करोगे सबसे पहले, क्योंकि इस चैनल पर ज़्यादातर जॉब अपडेट्स आते रहते हैं। और एक बात, सबसे बड़ी बात, अगर आपका आप, आप चाहते हो कि हमारा बिज़नेस प्रमोट हो, आप अपना बिज़नेस प्रमोट करना चाहते हो, तो हमारे साथ आप कंटेक्ट कर सकते हो इस व्हाट्सएप नंबर पे 8803988497 हमारा व्हाट्सएप कंटेक्ट है, तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हो इस नंबर पे। मैं आपका जो बिज़नेस है वो अच्छे विद अफोर्डेबल प्राइस पे आपका बिज़नेस प्रमोट कर सकता हूँ। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। अब देख सकते हो यहाँ पे जो जॉब रिक्रूटमेंट आई है, rural cultural culture and physical education department development association incorporated with the ministry of corporate affairs government of India. तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे rural culture and physical education development association incorporated with the ministry of corporate corporate affairs government of India की तरफ से ये जॉब रिक्रूटमेंट आई है। एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है वो है advertisement number one of twenty twenty one, date जो है three of four twenty twenty one, तीन अप्रैल को ये इशू किया गया है। Application are invited for eligible candidates for various posts in Jammu and Kashmir. Application जो है जो इंडिविजुअल का जो invited for the eligible candidates जो है जम्मू कश्मीर के यूथ, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम यहाँ पे बात करें तो date of commencement of submission of online application जो स्टार्ट हुआ है थ्री ऑफ अप्रैल से, थर्ड अप्रैल से ये स्टार्ट हो गया है। इसका जो लास्ट डेट है वो है ट्वेंटी फाइव अप्रैल। तो ट्वेंटी फाइव अप्रैल तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। थर्ड अप्रैल थर्ड अप्रैल से स्टार्ट हुआ है और ट्वेंटी फाइव अप्रैल तक आप इसके लिए अप्लाई जो है कर सकते हो। अगर हम टोटल वैकेंसीज़ की बात करें यहाँ पे, टोटल वैकेंसीज़ जो हैं वो है one thirty five. One thirty five आप यहाँ पे थोड़ा टोटल वैकेंसीज है, वन थर्टी फाइव वैकेंसीज़ के लिए आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर हम पोस्ट्स की बात करें यहाँ पे, जो यहाँ पे पहला पोस्ट है असिस्टेंट फील्ड ऑफिसर की पोस्ट है, नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो है थर्टी सेवन और उसके बाद जो क्वालिफिकेशन है वो है 12th pass. Twelfth pass इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं असिस्टेंट फील्ड ऑफिसर पोस्ट के लिए। थर्टी सेवन पोस्ट है, 12th pass क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। फिर फिर उसके बाद जो है सीरियल नंबर टू पे है फिजिकल इंस्ट्रक्टर, तो उसके लिए 23 पोस्ट्स अवेलेबल हैं, जिसको होना चाहिए B.PE होने चाहिए, B.P.Ed होना चाहिए और any certificate from sports and N C C. अगर B.P.Ed किया है या B.PE किया है या कोई सर्टिफिकेट है सपोर्ट्स रिगार्डिंग एनसीसी जो इशू करती है तो वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिजिकल इंस्ट्रक्टर की ज़रूरत है इनको 23 पोस्ट्स। फिर उसके बाद basic health worker, basic health worker post, name of post है बेसिक हेल्थ वर्कर। इसमें जो है 35 पोस्ट इनको फिल करने हैं और इसमें जो होना चाहिए, अगर किसी ने ANM किया है, GNM किया है या any diploma for paramedical paramedical course किया है, कोई भी डिप्लोमा हो तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि 35 पोस्ट इसके लिए है। और उसके बाद जो है वो है सर्वे सर्वे सर्व सर्वेयर, तो उसके लिए जो है 40 पोस्ट्स 40 पोस्ट्स हैं, तो उसकी जो क्वालिफिकेशन रहने वाली है वो है टेंथ पास। तो ये है एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है क्या क्या रहनी चाहिए इन पोस्ट्स के लिए, असिस्टेंट फील्ड ऑफिसर के लिए, फिजिकल इंस्ट्रक्टर के लिए, बेसिक हेल्थ वर्कर के, के लिए और सर्वाइवर के लिए जो क्वालिफिकेशन रहने वाली है टेंथ है, ट्वेल्थ है या A N M, G N M, B P Ed, B P और ये पोस्ट्स इनको फिल करने हैं। अगर हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो की बात करें यहाँ पे, before applying candidates are advised to go through the instructions given. The application must be citizen of India. जो सिटीज़न ऑफ इंडिया है वो होना चाहिए। एप्लीकेशन जो ये फॉर्म भरे वो इस पहले सिटीज़न ऑफ इंडिया के होना रहने वाले होने चाहिए। जो इसके लिए अप्लाई करना चाहेगा वो पहले ये जो देखे कि वो इसके लिए Eligible हैं, age related, education qualification related या बाकी तौर के रिलेटेड अगर वो इसके लिए Eligible हैं तो इस वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे और एक लिखा गया है कि अगर आप इस इन किसी भी रिलेटेड कोई भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो भी आप इसके लिए मेंशन कर सकते हो, उसके लिए वो भी आप इसके साथ जो है सबमिट कर सकते हो, रख सकते हो इसके साथ। तो और एक यहाँ पे दिया गया है जो candidates must write his name and date of birth strictly as record in the matriculation certificate. Candidate जो इसके लिए अप्लाई कर रहे, कोई भी कैंडिडेट अगर इसके लिए अप्लाई कर सकता है वो वो अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ ज़रूर अच्छे से लिखे, recorded with the matriculation certificate. जो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट पे लिखा होता है वही नाम वही डेट ऑफ बर्थ इसमें मेंशन करें। अगर हम यहाँ पे एज रिलैक्सेशन की बात करें, मिनिमम 18 इयर्स होना चाहिए और यहाँ पे देख सकते हो कैटेगरी वाइज जो एज रखी गई है, ओएम के लिए 40 इयर्स रखी गई है, 40 years, schedule caste, schedule tribes, R B A, A L C, I B के लिए 43, एक्स सर्विसमैन के लिए 48, E V S economically weaker section के लिए 43, O S C other social caste के लिए 43 रखी गई है ये एज, और फिजिकल चैलेंज्ड पर्सनस के लिए रखी गई है 42 एज। और इसमें क्या मेंशन किया है वो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे। और सबसे बड़ी बात है कि एप्लीकेशन फ़ी कितना रहने वाला है इसमें, वो है 300। 300 आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा, फ़ी भरना होगा नेट बैंकिंग थ्रू या online credit card debit card through आप इसके लिए थ्री हंड्रेड रुपीज़ पे कर सकते हो जब आप इसके लिए अप्लाई करोगे। और बाकी इसमें ज़्यादा कुछ नहीं दिखाया गया है, तो यही नोटिफिकेशन आई थी जो यहाँ पे है rural rural culture and physical education development association incorporated, minister of corporate affairs government of India की तरफ से जॉब रिक्रूटमेंट आई है। तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ट्वेंटी फाइव इसका लास्ट डेट है, थ्री अप थ्री अप्रैल से ये स्टार्ट हो चुका है, ट्वेंटी फाइव इसका लास्ट डेट है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा। आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, यहाँ पे इन्होंने लिंक मेंशन नहीं की है इस नोटिफिकेशन में, आपको यही सर्च करना है कि rural culture and physical education development association, वहाँ पे सर्च करना है गूगल में, तो वहाँ पे आपको इसकी जो लिंक है वो मिलेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके लिए। तो ये क्योंकि ये ऑनलाइन प्रोसेस है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी मिलते हैं किसी और लेटेस्ट अपडेट के साथ, किसी और जॉब अपडेट के साथ। और अगर आपको फिर भी, मैंने पहले ही आपको बोला, अगर किसी को अपना बिजनेस प्रमोट करना होगा तो वो हमारे साथ कंटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अपना नंबर भी इसमें शेयर किया है, तो वो आप इस नंबर पर हमारे साथ कंटेक्ट कर सकते हो। बाकी मिलते हैं किसी और लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।